Hello everyone, welcome to competition career point. Friends, आज मैंने आपके लिए मधुआ कहानी से महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर लाया हूं, जो एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस सेशन को शुरू से अंत तक देखिएगा। अगर ये सेशन अच्छा लगे तो ही लाइक कीजिएगा, साथ में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। चलिए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न देखिएगा, मधुआ कहानी किसके द्वारा रचित है? Right answer is Jaishankar Prasad. दूसरे नंबर प्रश्न देखिएगा, जयशंकर प्रसाद का जन्म कब हुआ था? 30 जनवरी अठारह सौ नवासी, जो कि उत्तर पर, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में स्थित है। तीसरा प्रश्न देखिएगा, जयशंकर प्रसाद की मृत्यु कब हुआ था? राइट आंसर इज 15 नवंबर उन्नीस सौ सैंतीस, जो कि वाराणसी में स्थित है। चौथा नंबर प्रश्न देखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मधुआ जयशंकर प्रसाद की किस कहानी संग्रह से लिया गया है? राइट आंसर इज आंधी। पांचवा प्रश्न देखिएगा, मधुआ कहानी में जयशंकर प्रसाद ने किसकी संवेदना को व्यक्त किया है? राइट आंसर इज एक शराबी की संवेदना को। छठा नंबर प्रश्न देखिएगा, ठाकुर सरदार सिंह का लड़का कहाँ पढ़ता था? Right answer is Lucknow. सातवां नंबर प्रश्न देखिएगा, ठाकुर सरदार सिंह को कौन कहानियां सुनाता था? राइट आंसर इज शराबी। फ्रेंड्स, ये कहानी बहुत छोटा है, ठीक है। अब इस कहानी से जितनी भी संबंधित प्रश्न बना था मैं इस सेशन में लाया हूं, और दूसरे सेशन में हम लोग देखेंगे मधुआ कहानी का सारांश और पात्र परिचय। आठवां प्रश्न देखिएगा, ठाकुर सरदार सिंह के द्वारा शराबी व्यक्ति को कितने रुपये प्राप्त हुए? राइट आंसर एक रुपये। नौवें प्रश्न देखिएगा, कहानी में मधुआ कौन है? राइट आंसर बच्चा या बालक बोल सकते हैं, जो कि अनाथ रहता है, उसके पिताजी स्वर्ग सिधार गए हैं। दसवां प्रश्न देखिएगा, मधुआ कहानी में ठाकुर जी के जमादार का नाम क्या है? Right answer is Lallu. ग्यारहवां प्रश्न देखिएगा, किसी कहानी सुनने का चस्का था, यानी शौकीन था। राइट आंसर ठाकुर सरदार सिंह को। इसमें देखिए चार मुख्य, चार दो मुख्य पात्र हैं, मधुआ और शराबी, और बाकी गौण पात्र हैं ठाकुर सरदार सिंह, लल्लू जमादार और रामजी। ये सब गौण पात्र हैं, ज़्यादा वैल्यू नहीं है। इस कहानी को दो, दो को मुख्य पात्र माने केंद्र, केंद्र मानकर बनाया गया है, मधुआ और शराबी को।
बारहवां प्रश्न देखिएगा, मधुआ का असली नाम क्या है? सॉरी, यहाँ मधुआ होगा। मधुआ का असली नाम माधव है। मधुआ किससे मार खाकर रो रहा था? राइट आंसर कुंवर साहब से। चौदह नंबर प्रश्न देखिएगा, मधुआ कहानी में किस नदी का बार बार जिक्र आया है? राइट आंसर गोमती नदी। ये लखनऊ के किनारे बसा हुआ है, यानी कि लखनऊ लखनऊ जो शहर है गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। पंद्रह नंबर प्रश्न, मधुआ के पिता कहाँ हैं? वे स्वर्ग सिधार गए हैं या बोल सकते हैं कि मधुआ के पिता अब जीवित नहीं हैं, जो कि मधुआ अब अनाथ बालक हो गया है। सोलह प्रश्न देखिएगा, शराबी के मन में मधुआ के लिए संवेदना के फूल अंकुरित किस कारण से हुए थे? मधुआ के दुखपूर्ण स्थिति को देखकर। सत्रहवां प्रश्न देखिएगा, बालक मधुआ का शोषण किसके द्वारा किया गया था? कुंवर साहब और लल्लू दोनों के द्वारा। पहले तो कुंवर साहब उसको माने कि फटकारे थे, बाद में लल्लू भी उसको माने कि वहाँ से बोलता था कि यहाँ से चले जाओ या क्यों रो रहे हो, माने कि उसको भी प्रताड़ित करते रहते थे लल्लू। अठारह प्रश्न देखिएगा, ठाकुर सरदार सिंह किस प्रकार का व्यक्ति था? किस प्रकार व्यक्ति थे? विलासी था, मनोरंजन प्रिय और निर्दय। उन्नीसवां प्रश्न देखिएगा, मधुआ कहानी मधुआ कहानी में मधुआ के चारित्रिक विशेषताओं में क्या क्या समाहित समाहित था? निष्कपट, दृढ़ संकल्प और सरलता, तीनों ये गुण किसमें थे? मधुआ बालक में। बीसवें प्रश्न देखिएगा, मधुआ पाठ के आधार पर बताइए कि फटे कंबल के नीचे से शराबी को क्या मिला? या ऐसे भी प्रश्न बन सकता है, शराबी के गंदी कोठरी में मधुआ को खाने के लिए क्या क्या मिला? तो राइट आंसर इसका पराठा या पराठे का टुकड़ा। इक्कीसवां प्रश्न होगा, मधुआ पाठ में शराबी बालक के हाथ में क्या देखकर बोला, तब तक तू इसे चबाए चबा रोएगा तो खूब पीटूंगा। क्या चीज को? पराठे को देखकर। बाईसवां प्रश्न देखिएगा, मधुआ कहानी में समाज का कौन सा दृश्य सामने आया है? शोषक और शोषित वर्ग।
तेईसवां प्रश्न देखिएगा, मधुआ कहानी किस समस्या को रेखांकित करते हुए कहानी है? बाल उत्पीड़न और बाल मजदूरी दोनों का। चौबीसवां प्रश्न देखिएगा, शराबी किस प्रकार की कहानियां ठाकुर साहब को सुनाता था? राइट आंसर लच्छेदार, मतलब एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी। पच्चीसवां प्रश्न देखिएगा, गोमती के किनारे शराबी को किसने पुकारा? रामजी, ये भी एक कौन पात्र है। छब्बीस नंबर प्रश्न, मधुआ किसकी नौकरी नहीं करना चाहता था? ठाकुर की। सत्ताईस नंबर प्रश्न देखिएगा, सिली जगह में सोते हुए बालक को बालक ने क्या पकड़ लिया था? उसका पुराना कोट। अट्ठाईसवां प्रश्न देखिएगा, मधुआ कहानी में मधुआ के आ जाने से शराबी ने मन ही मन किस चीज को छोड़ने का सौगंध ली? शराब ना पीने की। उनतीसवां प्रश्न देखिएगा, राम जी के पास शराबी की कौन सी चीज थी? साल धरने की कल। देखिए जितनी भी कहानी है, ठीक है, मधुआ कहानी से प्रश्न, प्रश्न बने हैं, सारे का सारे इंपॉर्टेंट हैं और आपके जो भी एग्जाम में आएगा इस सेशन से जरूर क्वेश्चन देखने को मिलेगा, एक से दो प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, शराबी ने उस एक रुपया से क्या क्या खरीदा था? मिठाई, पूरी और नमकीन। इससे पहले शराबी मिठाई, पूरी, नमकीन खरीदने से क्या क्या सोच रहा था? शराबी एक रुपये से बारह आने का एक देसी आधा, आधा में शराब, दो आने की चाय, दो आने की पकौड़ी, आलू मटर, फिर चार आने का मांस खरीदना चाहता था, लेकिन मधुआ का ख्याल आते ही वह आधा लेना भूल गया और मिठाई पूरी खरीद ली, खरीद लिया। इकतीसवां प्रश्न है, मधुआ पाठ में सुकुमार कंठ से किसके सिसकने की आवाज सुनाई पड़ा? बालक। बालक कौन था? मधुआ। मधुआ का नाम क्या था? माधव। बत्तीसवां प्रश्न है, जयशंकर प्रसाद किस वाद के रचनाकार थे? छायावाद। इसलिए जयशंकर प्रसाद को छायावाद का प्रवर्तक भी कहे जाते हैं, माने जाते हैं। तैंतीसवां प्रश्न है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से बनेगा एग्जाम में। जयशंकर प्रसाद की कहानी संग्रह का नाम क्या क्या है? प्रतिध्वनि, आंधी, तूफान, इंद्रजाल, आकाशदीप। ठीक है, जितने भी सब है सारे के सारे इंपॉर्टेंट है। चौंतीसवां प्रश्न है, मधुआ कहा, मधुआ कहानी में मधुआ के लिए भोजन का प्रबंध करने गया शराबी स्वयं को कहाँ खड़ा पाता है? मिठाई की दुकान पर। पैंतीसवां प्रश्न है, रोते हुए मधुआ को कौन अपने साथ ले जाता है? राइट आंसर शराबी।
देखिए एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कथन है, सरकारी मौज बाहर की एक घड़ी एक लंबी दुखपूर्ण जीवन से अच्छे हैं, उसकी खुमारी में अच्छे दिन काट लिए जाते हैं। यह कथन किसका है? शराबी का। सैंतीसवां प्रश्न है, बालक की आंखें किसकी सौगंध खा रही थी? दृढ़ निश्चय की। अड़तीसवां प्रश्न है, मधुआ कहानी के प्रमुख पात्र कौन है? मधुआ और शराबी दोनों ही मुख्य पात्र हैं इस कहानी के। उनतीसवां प्रश्न है, मधुआ कहानी के गौण पात्र कौन कौन है? ठाकुर सरदार सिंह, लालू जमादार, रामजी। चालीसवां प्रश्न देखिएगा, हिंदी साहित्य का मुकुटमणि किसे कहा जाता है? राइट आंसर जयशंकर प्रसाद। इकतालीसवां प्रश्न है, टुडे लास्ट क्वेश्चन, मधुआ कहानी में लल्लू कौन था? ठाकुर साहब का जमादार था। फ्रेंड्स आपको बताना है ये फिर एक ये सेशन कैसा लगा, जरूर कमेंट कीजिएगा। Thanks for watching.